Good evening friends, welcome to our channels Creator Super 30। आप सभी का स्वागत है। क्लास नाइन्थ का जो हमारा फर्स्ट पार्ट है वो आज हम शुरू करने जा रहे हैं और चैप्टर है improvement in crop resources. जी हाँ, तो हम लोग इस चैप्टर्स के बारे में बात करेंगे। थोड़ा सा मैं आपको इस चैप्टर्स के बारे में बताना चाहूंगा। अगर मैं बात करता हूं इंप्रूवमेंट का, तो आपको पता है what is the meaning of improvement, ये भी पता होगा हम लोग किस तरह से इंप्रूवमेंट कर सकते हैं in terms of productive yield, quality and quantity के टर्म्स में। अगर मैं बात करूं फूड का, तो आपको पता होगा व्हाट वी कंज्यूम्ड है ना is a part of food और अ फूड हम कह सकते हैं। और आपको रिसोर्स के बारे में मैं बता दूं, रिसोर्सेस क्या होते हैं, which make our life easy and convenient, और जिनको यूज करके हम लोग वैल्यू लाइफ में वैल्यू एड ऑन कर सके। तो जो फूड है यहाँ पर वो रिसोर्स की तरह एक्ट करेंगे, और जो रिसोर्सेस है वो आपको पता होता है ना, रिसोर्सेस को हम लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे। क्यों? क्योंकि आपको पता है हम लोग का इंडिया जो कंट्री है वो वास्ट पॉपुलेटेड कंट्री है, और हम लोग कह सकते हैं कि पॉपुलेशन कंटिन्यूली ग्रो हो रहा है। इन दैट केस जो डिमांड है फूड का वो बढ़ रहा है। पर आपको ये भी पता है कि जो हमारा कल्टीवेशन लैंड चाहिए क्रॉप प्रोडक्शन के लिए वो हमारे पास बिल्कुल भी इनफ नहीं है, या हम लोग कह सकते हैं उसका शॉर्टेज चल रहा है अभी है। तो दैट मीन्स इस चैप्टर्स को पढ़ना बेहद जरूरी है दोस्त। जब तक आप नहीं कर पाएंगे तो लिमिटेड रिसोर्स में, लिमिटेड जो लैंड्स हैं हमारे, जो लिमिटेड वाटर कंटेंट्स हैं हमारे, उसमें ही हमको क्या करना होगा, अपना प्रोडक्टिविटी बढ़ाना होगा। आइए इस चैप्टर्स में हम लोग ये पूरा सीखेंगे क्या क्या तरीका होगा प्रोडक्टिविटी बढ़ाने का। आइदर जो रिसोर्स की बात करेंगे, अभी डायग्राम के तौर पे आपको दिख रहा होगा, पहला पार्ट है एनसीईआरटी, जहां पे हम लोग प्लांट रिसोर्स की बात करेंगे, और जो सेकंड पार्ट होता है जिसमें हम लोग बात करते हैं एनिमल रिसोर्स की। तो एनिमल रिसोर्स के लिए आपको पता है, आप एग है ना, मीट, मिल्क, ये सब हम लोग क्या करते हैं, कंज्यूम करते हैं। चलिए हम लोग देर ना करते हुए टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहला आता है what is improvement in food resource. अगर दोस्त लिटरली इसकी डिफिनेशन की बात करें तो आपको ये पता होना चाहिए how food act as resource for all living organism. आपको ये पता होगा जो हमारा फूड है वो रिसोर्स की तरह एक्ट करता है सभी ऑर्गेनिज्म के लिए। कैसे? तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं फूड आप क्या करते हैं, गिव्स अस एनर्जी। फूड क्या मिलता है हम लोग को, गिव्स अस एनर्जी, पहला फंक्शन हो गया। अगर हम लोग बात करते हैं और क्यों कहेंगे, अगर मैं बात करूं टू कीप अस हेल्थ, अगर मैं बात करूं टू मेंटेन to maintain health. हम लोग को क्या चाहिए? फूड चाहिए। और अगर हम लोग बात कर सकते हैं कि अगर हम लोग समझ लीजिए अगर फूड ना हो तो हम लोग सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। Without food, without food survival is not possible. तो दोस्त हम लोग कह सकते हैं जो हमारा फूड है वो एक्ट करता है किसके तरह? रिसोर्सेज के तरह एक्ट करता है। अगर ये फूड रिसोर्सेस ना हो तो हम लोग किसी भी टाइप्स का कोई भी एक्टिविटी नहीं कर सकेंगे। अगर मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि फूड्स में और कौन-कौन सा आपका कंपोनेंट्स होता है, वेरियस कंपोनेंट्स की हम लोग बात करते हैं, तो आपको ये भी पता है जो कंपोनेंट्स होंगे हम लोग जिसको हम लोग क्या करेंगे, न्यूट्रिएंट्स की बात करेंगे। दैट इज आप यहां से सीखेंगे न्यूट्रिएंट्स। तो आइए हम लोग बात करते हैं, वेरियस बात करते हैं। तो कंपोनेंट्स ऑफ फूड में सबसे पहला देखेंगे वो कौन-कौन सा पार्ट्स है, न्यूट्रिएंट्स हैं। दैट मीन्स पहला हो गया कार्बोहाइड्रेट्स, फिर हो गया हमारा प्रोटीन्स, फिर हो गया हमारा फैट। और बच्चों ये सब कहां प्रेजेंट होता है? हम लोग का फूड्स में। अगर मैं बात करूं और भी चीजें हैं, दैट मीन्स आपका विटामिन्स हो गया, आपका मिनरल्स हो गया और अदर कंपोनेंट्स हम लोग बोल सकते हैं। ये सब हमारा क्या प्रेजेंट होगा? फूड में प्रेजेंट होगा। रिसोर्स के मतलब क्या होते हैं? रिसोर्स के मतलब होते हैं, resource means a source that can be use for benefits. अगर वो चीज है तो रिसोर्सेस हम लोग कहेंगे, but this is limited and need to be generated in enormous amount. जो भी रिसोर्स हमारे पास है वो हमारा लिमिटेड है, उसको बढ़ाने की जरूरत है to fulfil the demand of growing population. और जो हमारा फूड रिसोर्स होगा वो फूड रिसोर्स को बढ़ाने का जो तरीका है दोस्त वो है हमारा agriculture. This increasement leads to various revolution in agricultural field. तो हम लोग एग्रीकल्चर करेंगे और एग्रीकल्चर में देखेंगे किस प्रकार से हम लोग प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं, रिसोर्स का क्वालिटी क्वांटिटी दोनों इंक्रीज कर सकते हैं, जिसके कारण से हम लोग एक टर्म यूज कर देंगे, वो टर्म है हमारा रिवॉल्यूशन दोस्त। तो रिवॉल्यूशन अगर हो रहा है एग्रीकल्चरल फील्ड में हो रहा है, तो आप ये जानेंगे कि जो वेरियस हमारे फील्ड के पार्ट्स हैं, जो क्रॉप्स के पार्ट्स हैं, उनका इनॉर्मस ग्रोथ होगा। तो फूड जो होता है जो वेरियस काइंड्स होता है, so there is growth and increasement in productivity in different food types, either it is animal source और it is of plant source. इस दोनों में हमारा क्या होगा, फूड का जो प्रोडक्टिविटी है वो बढ़ जाएगा। तो आप ये देखेंगे, अगर हम लोग बात करते हैं, सपोज आप ये मानिए कौन-कौन सा फूड का पार्ट्स होगा सर, तो फॉर एग्जांपल मैं बात कर देता हूं, सपोज मान के चलिए पेट्रोलियम प्रोडक्ट की मैं बात करता हूं, ये भी रिसोर्स है, हालांकि ये फूड नहीं है, बट आप ये समझेंगे इसमें जो भी मान के चलिए हम लोग बात करते हैं पेट्रोलियम्स में, तो पेट्रोलियम्स में कोल्स आते हैं, जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स आते हैं, वैक्सेस आते हैं, ये सब भी हमारा रिसोर्स है, हम लोग इसको भी कंज्यूम करते हैं। क्या ये प्रोडक्ट हमारा इंक्रीज हो सकता है? तो आंसर आता नहीं, क्योंकि पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो सर है it takes thousands of years to, uh, process और टू मेक, टू मेक कितना होना चाहिए, हम लोग कर सकते हैं टेक्स थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, कितना चाहिए, थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स चाहिए। तो ये जो थाउजेंड्स ईयर चाहिए दोस्त, थाउजेंड ईयर्स चाहिए, उतना हमारे पास है, आंसर है नहीं। तो फिर हम रिवॉल्यूशन कैसे कहेंगे सर? तो पेट्रोलियम प्रोडक्ट में आप क्या ऐड कर देते हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट में आप ऐड कर देते हैं अल्कोहल C two H five O H, और इसकी जो ये आप कह सकते हैं जो यूज करने की जो रहती है आपका कंजप्शन है, जो हम लोग क्वालिटी क्वांटिटी की बात करते हैं, वो क्वांटिटी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। जहां पर फॉर एग्जांपल मैं बता दूं, अगर आप एक, आ, लीटर पेट्रोल यूज करके बाइक चलाते थे तो आप वहां पर क्या करेंगे, एक लीटर पेट्रोल और प्लस ऐड कर देंगे अल्कोहल कितना, तो 75% अप्रॉक्स मैक्सिमम, और ये बन जाएगा 1.75 लीटर। और तब जाके ये हमारा जो क्वालिटी है पेट्रोल का उस पर डिपेंड करेगा, इफिशियंसी बढ़ जाएगी। तो हमने क्या किया, हमने by adding alcohol into the petroleum product like petrol, diesel, इसमें ऐड करने के बाद हमने एफिशिएंसी बढ़ा दी है। दैट मींस जो यूज करने का जो रेट है, कंजम्पशन है, हम वो कम तो नहीं कर रहे हैं, बट हमने क्या कर दिया, उतना ही यूज करके प्रोडक्टिविटी को कैसे बढ़ाया, बाय एडिंग अल्कोहल। अब जो बात करते हैं तो इसको लिए हमने वर्ड यूज करते हैं रिवॉल्यूशंस। दैट मीन्स जो इस क्षेत्र में जो हमारा इंडस्ट्री है, ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्री में, इसमें की रिवॉल्यूशन की तरह काम किया, जहां से जो पेट्रोल्स के कीमत आपको पता ही है बढ़े रहे हैं, रिसोर्स भी लिमिटेड है, फिर भी हम लोग इनको इंक्रीज करके यूज कर पाएंगे। अगर हम लोग बात करते हैं सेकंड जो रिवॉल्यूशन हो दोस्त, वो है हमारा पिंक रिवॉल्यूशंस। पिंक रिवॉल्यूशंस आपको पता है मीट स्पेशली आता है पोल्ट्री मीट के लिए। तो पहले आप इसे समझिए, किसी के घर में अगर मान के चलिए पर डे जो वेजिटेबल्स है वो बन रहा है एक केजी वेजिटेबल्स। अब क्या हो गया, उसमें जो मंथली बेसिस पे अगर मैं उसके घर में टेन डेज के लिए उसमें क्या कर दूं, मीट बनाना शुरू कर दूं, तो क्या उनमें वेजिटेबल्स घर में बनेंगे? आंसर आता नहीं। जब वेजिटेबल्स नहीं बनेंगे तो 10 दिन का वेजिटेबल्स बच जाएगा और जो हमारा फूड सोर्स है वो मीट हो जा रहा है। दैट मीन्स अब हम क्या करेंगे, इस चीज को ऑन लार्ज स्केल देखेंगे और जो इंडिया के साथ साथ पूरे वर्ल्ड में मैं देखूं तो बहुत सारे ऐसे कंट्री हैं जहां पे वेजिटेबल्स कम भी है, फिर भी मीट का प्रोडक्शन करके वो अपना सर्वाइवल मेंटेन कर पा रहे हैं। तो इसके लिए रिवॉल्यूशन क्या यूज करते हैं, pink revolution for meat production के लिए हायर प्रोडक्शन कर दिए। अगर हम ग्रे की बात करें तो ग्रे फर्टिलाइजर प्रोडक्शन हो जाएगा हमारा फर्टिलाइजर्स के लिए। अगर हम लोग बात करते हैं व्हाइट के लिए तो ये मिल्क की बात करेंगे। हम लोग येलो रिवॉल्यूशन की बात करेंगे तो आप करेंगे ऑयल्स के लिए। अगर हम लोग बात करते हैं सपोज मस्टर्ड ऑयल्स, इसमें एग्जांपल आप ले सकते हैं और भी बहुत सारा ऑयल्स होगा, उनकी इंक्रीजमेंट को बढ़ा सकते हैं। Green revolution the most common and familiar terms है। हम लोग बात करते हैं सीरियल्स के लिए। बेसिकली इसमें जो लेते हैं पॉइंट वो लेते हैं राइस का लेंगे, व्हीट का लेंगे और हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे पल्स के इसका। तो ये ग्रीन रिवॉल्यूशन में बात हो जाएगा। अगर हम सिल्वर की बात करें तो सिल्वर रिवॉल्यूशन में एक देखेंगे फ्रेंड्स। अगर हम गोल्डन रिवॉल्यूशन की बात करें, बनाना की देखें, मंगो की ग्रोथ को बढ़ाएंगे। अगर हम लोग ब्राउन रिवॉल्यूशन देखते हैं तो कॉफी की बात करेंगे, ब्लू रिवॉल्यूशन देखेंगे एक्वाकल्चर की बात करेंगे और गोल्डन फाइबर रिवॉल्यूशन देखेंगे तो जूट प्रोडक्शन की देखेंगे। तो टोटल इससे ज्यादा रिवॉल्यूशन आपके किसी भी एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। ये ओवरऑल लिस्ट मैंने बना के आपको डिस्प्ले किया है। तो जहां से आप वेरियस रिवॉल्यूशन को समझते हैं, प्रोडक्शन को बढ़ाते हैं, और मैं आपको बता चुका हूं जो फूड होगा एज ए रिसोर्स, ये सब भी हमारे फूड्स के कंपोनेंट्स हैं, पार्ट्स हैं। अगर हम लोग बात करते हैं दो कॉमन ऑपरेशंस की, एक ऑपरेशन होता है मेरा ऑपरेशंस ग्रीन, जो कि हमारा basically increasement in production of tomato, potato और ओनियंस के लिए। फिर एक हमारा चला था ऑपरेशन फ्लड, जिसमें हम लोग सिर्फ ये फोकस किए थे कि जो डायरी प्रोडक्ट है, जो हमारा मिल्क है, वो कैसे इंक्रीज हो जाए। अब हम लोग थोड़ा सा आगे बात करेंगे सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। जी हाँ, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। अब आप देखिए चैप्टर्स का नाम दोस्त हर बार याद रखिएगा, मैं कोशिश करूंगा लगभग लगभग हर टेन मिनट्स के बाद एक बार आपको चैप्टर्स का नाम बताऊं, इससे फायदा ये होगा आपको रिलेट कर पाएंगे चीजों को, क्यों पढ़ना है और ये सीक्वेंस में ही क्यों पढ़ना है। तो जो मैंने आपको बात बताई improvement in food resources, अब यहाँ पर देखिए there are so many types of resources, उसमें इंप्रूवमेंट करने के लिए या तुमको प्रोडक्शन बढ़ाना पड़ता है या फिर हम किसी ऐसा तरीका यूज करें जिससे हम क्या कर सकते हैं, उनके यूजेस को बढ़ा सकते हैं। तो इसमें वेरियस रिवॉल्यूशंस की बात की है। अब जो बात करेंगे और भी जो हमारा प्रोडक्ट पार्ट है, जो हमारा एग्रीकल्चर प्रोडक्ट पार्ट है, उसका एग्रीकल्चर कैसे करेंगे, और एक बार नहीं करना है, बार बार करना है। क्यों? क्योंकि जो हम कंजम्पशन करते हैं ऑन रेगुलर बेसिस, हम लोग डेली बेसिस पे कर रहे हैं, तो एग्रीकल्चर भी कैसा होना चाहिए, लॉन्ग लास्टिंग होना चाहिए, सस्टेनेबल होनी चाहिए। होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए फ्रेंड्स। तो हम लोग बात करेंगे जो सस्टेनेबल का मतलब क्या होता है।
तो पॉइंट समझिएगा, it consist fulfil the demand. याद समझिए point, it consist fulfil the demand of current generation without compromising the needs of future generation. Future generation को उसके नीड्स को विदाउट कंप्रोमाइज किए हम लोग अगर करंट जो भी जनरेशन है उसका डिमांड को फुलफिल कर पा रहे हैं तो ये हमारा कहलाता है sustainable. It also ensure the balance between economic growth, environmental care and social wellbeing. आप ये समझिए, सस्टेनेबल तभी हो पाएगा जब हम फ्यूचर की थोड़ा सा केयर करके without compromising the needs of future generation, है ना, उनका नीड्स क्या है। अच्छा आप बताइए, अभी आप और हम क्या कर रहे हैं? हम लोग जो है एक अच्छे से लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, बट लाइफ को एंजॉय करते के साथ साथ हम लोग जो पॉल्यूशंस क्रिएट करते हैं दोस्त, वो पॉल्यूशंस किसके लिए करते हैं? जो नेक्स्ट अपकमिंग जनरेशन है। आप ये समझ लो, आप अभी घर पे बैठे हो, मम्मी पापा बाहर जा रहे हैं और आपको बोले कि बेटा हम एक दिन के बाद आएँगे, तुम घर का ध्यान रखना। आपने क्या किया, एक दिन में ही घर को जंगल बना दिया। और जब आपके पेरेंट्स वापस आए देखे तो वो आपसे एक ही सवाल पूछेंगे, क्या हम इसी कंडीशन में घर को छोड़ के गए थे? तो आप क्या कहेंगे, पड़ोसी आके कर दिया? नहीं, आपने किया। अच्छा आपने किया, फिर आपने केयर नहीं किया, आपने साफ सफाई नहीं की, तो जो पॉल्यूशन आपने मचा रखी थी उसके लिए तो भैया आपको दंड देना ही पड़ता है। बट हम लोग वी ह्यूमंस क्या करते हैं, जो नेक्स्ट अपकमिंग जनरेशन हैं उनके बारे में बिल्कुल भी नहीं सोचते हैं और जम के पॉल्यूशन क्रिएट करते हैं दोस्त। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। तो याद रखिए, without compromising the needs of future generation हम लोग को क्या करना है, एक लॉन्ग लास्टिंग मेथड हम लोग को अप्लाई करना है, फॉलो करना है इन दैट वे कि जिससे हम लोग क्या कर सकते हैं, डिमांड जो करंट पॉपुलेशन है वो मेंटेन कर सके। तो यहाँ पर याद रखिएगा, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का जो सबसे मेन मोटिव है वो मेथड है merging of biological and ecological process. Biological process आप समझते हैं, जिससे हम एग्रीकल्चर का जो मेथड्स है वो बढ़ा सकते हैं by using a living organism. तो आप यहाँ पर लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करेंगे तो लिविंग ऑर्गेनिज्म जब हम बात करेंगे फ्रेंड्स, तो लिविंग ऑर्गेनिज्म का यूज करके अगर एग्रीकल्चर हम लोग इंक्रीज कर दिए तो इस केसेस पे हो गया बायोलॉजिकल मर्जिंग। अगर हम इकोलॉजिकल की बात करें, दैट मींस हम लोग इकोसिस्टम की बात करेंगे, फॉर फ्यूचर जनरेशन यूज की बात करेंगे, इस बेसिस पे भी हम दोनों को अगर मर्ज कर दे, इकोलॉजी और बायोलॉजिकल, किसमें, इनटू द एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस में, अगर अपने जो एग्रीकल्चर का मेथड्स है उसमें दोनों को मर्ज कर दे तो ये सस्टेनेबल हो सकता है। इससे हमारा इकोलॉजिकल भी इफेक्ट नहीं होगा और जो बायोलॉजिकल यूज करेंगे उससे हमारा प्रोडक्टिविटी भी बढ़ जाएगा। दूसरा जो मेन पर्पस है वो है judicial use of non renewable resource.
रन रिन्यूएबल रिसोर्स क्या हो गया, जैसे हम लोग सॉइल की बात करते हैं, अगर पूरा सॉइल को हम लोग पूरा पॉल्यूट कर देंगे फ्रेंड्स, तो आप क्या देखेंगे, वो सारा का सारा सॉइल जो हमारा पॉल्यूट हो जाएगा वो फर्दर यूज नहीं हो पाएगा। और जो हमारा सॉइल का फॉर्मेशन होता है, weathering of rock is called soil, आप पढ़ते हैं, तो सॉइल का बनने का जो प्रोसेस है वो बहुत ही लॉन्ग प्रोसेस है। तो कोशिश याद करना है कि जो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेस है उसका जुडिशियल यूज करे, जो ऑप्टिमम यूज है वो करे, बर्बाद ना करे। और साथ ही साथ better use of natural resource होने चाहिए, लाइक वाटर, हम लोग बात करेंगे मिनरल्स एटसेट्रा, सारा कुछ है। क्लियर है यहाँ तक फ्रेंड्स? चलिए आगे हम लोग बात करेंगे। चलिए अब यहां से ध्यान क्या देना है, सबसे पहले बात करते हैं वो वेरियस सस्टेनेबल प्रोसेस क्या क्या है। आइए हम लोग बात करते हैं। आप डायग्राम देख पा रहे होंगे, मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं, ये जो एग्रीकल्चरल फील्ड आपको दिख रहा है, दिख तो बहुत सुंदर रहा ही होगा, पर ये लॉन्ग लास्टिंग होना चाहिए कब? तो पहला आता है पॉइंट में हम लोग क्या करेंगे, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर के लिए दो चार पॉइंट जो है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है उसको मेंशन करेंगे। पहला पॉइंट है इंप्रूव्ड एनवायरमेंटल हेल्थ। अगर एनवायरमेंटल हेल्थ ही अच्छा ना हो, एनवायरमेंट बढ़िया ना हो, क्या ये एग्रीकल्चरल प्रैक्टिस सस्टेनेबल होगा? आंसर बोलेंगे बिल्कुल भी नहीं। तो हम लोग का ऐसा कोई एक्टिविटी नहीं करना चाहिए जिससे हमारा एनवायरमेंट अफेक्ट हो। दूसरा है मिनिमाइजेशन ऑफ, है ना, ऑफ साइड एनवायरमेंटल इंपैक्ट। मतलब ये हो गया हम लोग का जो इन्वायरमेंट पे इंपैक्ट पड़ना चाहिए उसका जो मिनिमाइज जितना कम से कम हो उसकी हम लोग बात करेंगे, रिड्यूस करेंगे एनवायरमेंटल रिस्क को। चौथा जो पॉइंट होना चाहिए रिसोर्सेस यूजेज और कन्वर्सेशन को भी ऑप्टिमाइज करना चाहिए। पांचवा जो है high production benefit low cost production, ये ध्यान रखना चाहिए। तो बेनिफिट ज्यादा हो, लॉस्ट मतलब जो लो कॉस्ट प्रोडक्शन होना चाहिए, साथ ही साथ जो फूड होगा वो इंप्रूव्ड होना चाहिए। ये सब जो है अगर पॉइंट्स फुलफिल कर पा रहे हैं तो ये हमारा सस्टेनेबल एग्रीकल्चर कहलाएगा। अगर हमारा एग्रीकल्चर सस्टेनेबल है तो आपका सोसाइटी भी, आपके जो आने वाले अपकमिंग जनरेशन है फ्रेंड्स, वो भी सस्टेनेबल होंगे, लॉन्ग लास्टिंग होंगे, हमारा फाइनेंशियल भी बहुत अच्छा होगा, एनवायरमेंटल भी होगा। ये सब हमारा एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड करता है, क्योंकि ये मेजर एक्टिविटीज आते हैं ह्यूमंस के एक्टिविटीज के एग्जांपल्स में। आप यहाँ पर देख सकते होंगे एनर्जी के बेसिस की मैं बात करूँ, सनलाइट सोलर हो गया, विंड हो गया, हाइड्रोथर्मल पावर्स हो गए, ये सब जो भी हमारा एनर्जी रिसोर्स है वो सब सस्टेनेबल कहलाता है। अगर हम लोग थोड़ी सी बात करें फ्रेंड्स आगे, तो आप देखेंगे जो हम लोग क्रॉप्स को रेज करते हैं, तो क्रॉप को रेज करने के लिए सीजन के बेसिस पे हम लोग को तीन देखना होता है। आपको खरीफ याद रखना है, रबी याद रखना है और जैद याद रखना है। इसमें से जो मोस्ट, मोस्ट कॉमन कोड है वो मैं बता, बता देता हूं आपको, आप याद रखिएगा। रबी को ठंडा मारा, ठंडा अब मौसम चल रहा है अभी, ठीक है, और आपको पता ही है जब ठंडी लगती है तो बहुत ही बुरी तरीके से हेल्थ हैम्पर्ड होता है फ्रेंड्स। तो आप ये देखेंगे जो ठंडा है ये आपको याद दिलाएगा विंटर मौसम का वर्ड। तो जो विंटर हमारा सीजन है, जो मौसम है, वो हमारा जनरली नवंबर से शुरुआत हो जाता है और कब तक रहता है, अप्रैल। आपको याद है मई जून के बाद हमारा गर्मी छुट्टी होने लगता है, तो नवंबर से जो मई का महीना है वो महीना है ठंडा का। तो ठंडा में कौन-कौन सा क्रॉप हम लोग सोन करेंगे फील्ड्स में? क्रॉप में पहला आएगा व्हीट, फिर आएगा ग्राम्स, फिर आएगा पीस, मस्टर्ड, लिनसीड्स, ये सब जो क्रॉप्स हैं उनको हम लोग कहते हैं रबी को ठंडा मारा। दैट मीन्स ये सब प्लांट्स हमारे कब ग्रोन होंगे, नवंबर से अप्रैल में, मतलब कट लेना है, नवंबर टाइम में सोन करना है। सोइंग हमारा हो जाता है विंटर सीजन में। अब यहाँ समझ लीजिए, अगर हम खरीफ की बात करते हैं तो खरीफ ग्रोन होता है हमारा रेनी सीजन में, that is June to October की बात करेंगे। अगर हम लोग बात करते हैं इसमें क्या क्या हम लोग सोन करेंगे तो आप देख पाएंगे पैडी हो गया, सोयाबीन हो गया, पिजन पी हो गया, मेज, कॉटन, ग्रीन ग्राम्स दिए हुए हैं, ब्लैक ग्राम्स दिए हुए हैं, ईटीसी, ये सब जो क्रॉप्स हैं वो खरीफ में आता है। और जो दोनों इंटरमीडिएट हो, दैट इज अगर हम लोग बात करते हैं मानसून वाले में, अपकमिंग मानसून अप्रैल टू जून में, तो इसमें कुकुम्बर हो गया, वाटरमेलन हो गए, ये मेजर क्रॉप्स हैं हमारे जो कि अलग-अलग सीजन में ग्रोन किए जाते हैं। अगर मैं आपसे बात कर दूं, आप यहाँ पर ये समझ पाएंगे जो सीजन के बेसिस पे क्रॉप्स है, ये एक एग्जांपल के आप ध्यान रखेंगे। तो खरीफ में आप ये याद रखिए, तो यहाँ पर हो गया हमारा टाइप्स ऑफ क्रॉप, ठीक है। आप क्रॉप्स का देख पाएंगे, ये आपका टेबुलर फॉर्म्स है, ये आपका इमेज के फॉर्म्स में बताया गया है फ्रेंड्स। तो आप यहाँ पर याद रखेंगे जो हमारा जैद का क्रॉप है, जैद हो गया, ये हमारा आपका खरीफ हो गया और ये हमारा आपका रबी क्रॉप्स हो गया, आर ए बी आई। तो आप ये याद रखेंगे। वीट, बार्ली, ग्राम्स आपको दिए, पीस। जैद की बात करते हैं, इसमें आप देख सकते हैं सनफ्लावर है, बहुत सारे हमारे जो आप समझ सकते हैं पोटैटोज वगैरह में आ जाते हैं, स्वीट पोटैटोज। अगर हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा, ये मूंग्स वगैरह पल्सेस में आ जाते हैं, लेंटिसेस ये सब लेते हैं। और ये हमारा cotton, paddy, soybean, pigeon pea, pea, green grams, ये सब आपका खरीफ क्रॉप में आ जाएगा। तो अलग-अलग सीजन पे अलग-अलग क्रॉप्स हैं। अगर मैं बात कर दूं तो on the basis of usage, वो सीजन पे तीन था, यूज के बेसिस पे फ्रेंड्स आपको चार पढ़ने हैं। चार में हमारा जो पहला है वो पढ़ना आपको है चलिए अगर मैं आपको थोड़ा सा बताऊं तो आप ये ध्यान रखेंगे कि जो हमारा पहला होता है फूड क्रॉप, ये फूड क्रॉप क्या है? एज ए जिसको फूड हम लोग यूज करते हैं, आपको पता है स्टेबल फूड हम लोग ज्यादातर खाते हैं, जिसमें हमारा राइस आता है, मेज आता है, व्हीट आता है, ये हमारा फूड क्रॉप्स हो गया। आप इसमें जनरली जो है वो सीरियल्स लिख सकते हैं और हम लोग ग्रेन्स की बात करेंगे, G R A I N S, ये ग्रेन्स की बात करेंगे, है ना। क्रैश क्रॉप का, कैश क्रॉप की बात करेंगे, शुगर केन हो गया, टोबैको हो गया, हमारा कॉटन हो गया, इनको हम तुरंत का तुरंत जो है मैन्युफैक्चर तो उतना नहीं करना होता है, बेसिकली लिए कट किया और उसको सेल कर सकते हैं। प्लांटेशन, कॉफी, कोकोनट, टी, ये आपको याद रखना होगा। हॉर्टिकल्चर में फ्रूट हो गए, वेजिटेबल्स हो गए, आप ये डायग्राम समझ सकते हैं। अगर हम लोग बात करते हैं, आप ये देखिए सीरियस वाले क्रॉप्स में हो गए, ये आपके कैश क्रॉप्स हो गए, ये आपके प्लांटेशन हो गए, और अगर मैं बात करूं हॉर्टिकल्चर के लिए ये आपका हो गया। दैट इज जो हमारा साग सब्जी नॉर्मली यूज करते हैं, छोटे से जगह में ग्रोथ करेंगे, इस तरह से हो गया। तो ये बेसिकली क्रॉप्स थे जो कि हम लोग पर डे इसको कहीं ना कहीं अपने डेली लाइफ में यूज करते हैं फ्रेंड्स। तो आप ये देखेंगे जो मेजर एक्टिविटीज की मैं बात करूंगा वो एक्टिविटीज क्या क्या है जिससे हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं क्रॉप का, क्योंकि आपका चैप्टर ही था improvement in food resource. तो फूड को एज ए यहाँ पर जो लार्ज अमाउंट या लार्ज स्केल पे हम ग्रोन करेंगे, हम लोग उसको बात करेंगे क्रॉप्स का, और क्रॉप्स में इंप्रूवमेंट मतलब improvement in food resources हो जाएंगे। तो क्रॉप्स को इंप्रूव करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं, पर मुझे आपको तीन पढ़ने हैं, जो बहुत सारे तरीके हैं वही तीन में क्लासिफाइड हो जाएंगे। पहला है क्रॉप वेराइटी इंप्रूव कर देना है। अब वेराइटी के लिए मैं आपको बता दूं, आप क्लास नाइन्थ में है, इस बार से पोर्शन हट गया डाइवर्सिटी का, बट आपको मैं फिर भी बता दूं बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में K P C O F G S, that means kingdom, phylum, class, order, family, genus, species. तो स्पेसीज के बाद आता है सब स्पेसीज और वेराइटीज, तो सब स्पेसीज एंड वेराइटीज, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप इसमें देखेंगे जो वैरायटी है उनको इंप्रूव करने की बात हो रही है। तो क्रॉप का वैरायटी हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं कैसे, ये पढ़ेंगे, है ना। और हम लोग बात करेंगे क्रॉप प्रोडक्शंस का इंप्रूवमेंट करेंगे। तो पहले याद रखिएगा वेराइटी इंप्रूवमेंट की बात करनी है, फिर हम लोग को बात करना है प्रोडक्शन इंप्रूवमेंट की, फिर बात करना है प्रोटेक्शन एंड मैनेजमेंट की। क्यों? क्योंकि आप बहुत ज्यादा क्रॉप कल्टीवेट कर पा रहे हैं बट उसको प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं for further use, they are all wastage of times. तो हम लोग जो है अगले क्लास में देखेंगे कि जहां से कौन-कौन सा एक्टिविटीज हम लोग कैसे इंप्लीमेंट करेंगे। तो हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियोज में, तब तक के लिए दोस्त थैंक यू सो मच। हम लोग जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट क्लासेस में, तब तक आपको सेशन में बने रहना है और जरूर से जरूर सारा नोट्स मेंटेन करना है। Thank you so much. Hmm.